आपको अपर चुछ तो चलिए इस्टुएंट्स इस्टार्ट करते हैं आज हम पढ़ने जा रहे हैं टॉपिक के बारे में ज्रॉग एंड कॉस्मेटिक एग्ड बहुत इंट्रेस्टिंग और इंप्टेंट टॉपिक है और यह आप लों के स्लेवर्स का पार्ट है तो चलिए पढ़ेंगे हम ड्रगिंड कॉस्मेटिक एक्ट में क्या इसके त्व चब्यादे क्यों सेट करते हैं एक वीद्यक जूपिक एक यह पास किया गjas है टा Shana 10th April 1940 में यह हमारा जो Government of India का एक Act है जिसको 10th April 1940 में पास किया गया था इसलिए Drug and Cosmetic Act को Drug and Cosmetic Act 1940 के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि 1940 में यह Act पहली बार पास किया गया था इंडिया से तो चलिए इसकी अब्जेक्टिव पढ़ लेते हैं इसका पहला अब्जेक्टिव है टू रेगुलेट इंपोर्ट मैनुफेक्ट्र डिस्ट्रिबूशन एंड सेल ऑप्टी जर्ग्स एंड कोस्मेटिक जो भी दवाईया कोस्मेटिक इंडिया में इंपोर्ट हो होता है दवाओं को बेचा जाता है कोस्मेटिक को तो उसके लिए उनका एक रेगुलेशन होना चाहिए को रूल्स रेगुलेशन उसको फॉलो करना ज़र्य होता है उसमें यह रेगुलेट करने के लिए यह एक्ट बनाया गया है जो भी इंपोर्ट के दवाईया आती है तो उनका एक स्टैंडर होना चाहिए और लेबिल उस पे लगा होना चाहिए कि इस पे क्या इंग्रेटियंट मौजूद है कोई कंपॉंड रग है यह कॉस्मेटिक है और वो इस इंग्रेटियंट से मैच करना चाहिए अगर कोई डग या कॉस्मेटिक को बनाना चाहती है तो उसको पहले गवर्मेट आफ इंडिया से इसके लिए लाइसेंस लेना ज़रूरी है नेक्स्ट डे मैनिफेक्चर डिस्ट्रिबिशन और सेल अबजर्क्स और कॉस्मेटिक बाए क्वालिफाइट परसंस अनली जबना है कितने टेंपरिचर पर हमें रखना है इस सब चीजों के जानने के लिए उसका क्वालिफाइट होना ज़रूरी है तब चलिए इसके इंट्रोडक्शन समझ लेते हैं क्या है यह ड्रग और कॉस्मेटिक एक्ट जो भी इंडिया में ड्रग कॉस्मेटिक वगरा इंपोर्ट होते हैं उसके रेगुलेशन होता है इसे एक्ट के जरीए और यह 1940 में पास हुआ था इस एक्ट को पहले ड्रग एक्ट ही कहा गया था इसमें कॉस्मेटिक को बाद मैट किया गया है और यह 1940 में पास हुआ था इसमें ड्रग से रिलेटेड बहुत सारे रूल्स को दोबारा फिर पास किया गया है 1945 में इसमें एक्ट एक्ट एक बार बन गया तो तब से यह वही चला रहा है लेकि बलकि इसमें टू टाइम इसमें नए नए अमेंडमेंट होते रहते हैं और इसमें जो सबसे मेजर अमेंडमेंट हुआ था मेंन औब जीटिव अप देठेट के इसमेंट हैई स्चाइस मेडिकलो मेड़िकलो झाएट मेरा फिर ऑप फॉब जाए पशाई उसको रोका जाएं थे छुप को स्टेंट का इसे परटिक्लर सब्जेक्ट के बारे में बताया गया है तो इन चैप्टर की डिटेल में आमें नहीं जाना है बस आपको पता होना चाहिए इसमें five chapters है और किस chapter में किस चीज़ के बारे में बताया गया है तो पहला chapter introductory chapter है इसमें definitions के बारे में बताया गया है दवा क्या है, cosmetic क्या है, बहुत सारी definitions और introduction इन सब के बताया गया है second chapter है drug technical advisory board इसमें जो drug technical advisory board बनाया जाता है उसके बारे में बता गया है और Central Drug Laboratory के बारे में सेकंड चैप्टर में बताया गया है थर्ड चैप्टर है Import of Drug and Cosmetic, थर्ड चैप्टर important है इसमें जो भी दवाएं और कॉस्मेटिक इंडिया में इंपोर्ट होती है उन दवाओं कॉस्मेटिक के बारे में थर्ड चैप्टर में बताया गया है फूर्ड चैप्टर में जिक्र है Manufacture, Sale and Distribution of Drugs and Cosmetics के दिलेटिब दवाओं का Manufacture किस तरह होना चाहिए उनका Sale and Distribution किस तरह हो इस सब चैप्टर फूर में बताया गया है इस चैप्टर फूर में बाद में एक चैप्टर और एड किया गया इसके अंडर चैप्टर फूर ए जिसमें बताया गया आयोवेदिक, सिद्धा और हूनानी दवाओं से रिलेटिड उसमें प्रोविजन को एड किया गया यह ओरिजनली यह इस एक्ट के अंदर नहीं था लेकिन यह बाद में एड किया गया है एस यू ड्रक्स के बारे में चैप्टर फाइव में बहुत सारे इडिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के बारे में बताया गया है in 1964 the act was amended to include asu drugs 1964 में किया हुआ इस एक्ट में asu drugs को एड किया गया यानि कि जो आवेदिक सिध्धा यूना ने दग्स को एड किया गया है यह 1964 में ड्किया गया था इन रिलेशन टू ASU सिस्टम अफ मैडिसिन और फॉर्मिलेशन से कोई कंपनी अगर बनाती है तो वो उन इन फॉर्मिलेशन पर बेस्ट होना चाहिए जो अथरिटेटिव बुक्स के अंदर मैंशन है यानि कि जैसा कि हमारे खराबदीन होती हैं खराबदीन एक बुक होती है मरकबात की जो गवर्मेंट आफ इंडिया से पास होती है तो इस खराबदीन के नुखों के मताबख है उसके इंग्रेडियन के मताबख है दवाएं ब कास्वेटिक्स जो मिस्प्रांटिट कास्मेटिक्स हुए इंप sl全 टूर्टयश उम़्िश Khyres फ्कॉस्मेटिक्स यानि怕 इनकली हु जो देखने में original की तरह लहीं लेकिन ओ अवह कि बल्के लुब्लि केट लकली हूं इसमें next है कॉस्मेटिक करने करनेग्छ कांटी हमफुल इंग्रिडेंट और कॉस्मेटिक में कि नर्ट फॉर इस्तेंडर्ड क्वालिटी की लिए हो तके अंदर हैवी मैटल्स मौजूद हो जैसे लेड आर्श सेनिक वागरा अगर उसके अंदर मौजूद है उसकी पर्मिसिपल लिमिट से ज्यादा तो उसका इंप प्रोहिमिटेट है जिने हम सेल नहीं कर सकते हैं तो इसमें पहला है मिस ब्रांडेड जिस दवा के उपर कोई ब्रांड मौचूद नहीं है किस ब्रांड की दवा है उसको सेल नहीं किया जा सकता इस पूरिय अडल्ट्रेटिड एंड ड्रग नॉट ऑफ स्टैंडर्ड क्वाल stability नहीं है तो उसको सेल नहीं किया सकता है सैकेंड द्रग वे अनृशल फोर्मला को ऐसी दवा है और पिछे मिष्लेण को इसल के लेडियेंट क्या पूरियूड फ्रॉबला है तो इसल करों नेक्सकी एकस्पाइयर्टब्स और नेक्स-वन ज्ञ्च्व्न जाख्स उग्स При government scheme such as armed forces बहुत सारी दवाएं आती हैं जो government scheme के तहते हैं बहुत सी जगह दी जाते हैं जैसे armed forces जो army army persons होते हैं उन लोगं के लिए बहुत सारी दवाएं चाहते हैं तो उन दवाओं को sale नहीं किया जा सकता है वो prohibited हैं नेक्स्ट है यानिकि बहुत सारे जो sample होते हैं जो physician को दिये जाते हैं वो patient को बिना पैसो के तो दे सकता है physician लेकिन उनको sale नहीं कर सकता उसे बेचा नहीं जा सकता वो prohibited है लेकिन आज कल बहुत जादा माल प्रैक्टिस चल रही हैं बहुत सारे physicians उस सैंपिल को भी सेल कर देते हैं जो कि एक बहुत जादा रॉंक प्रैक्टिस है ओके स्टर्च तो यह था ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के बारे में आई होप आप लोगों को समझ आया हो गई जितना मैंने बताया इतना आप लोगों के एक्जाम के लिए सफिशन्ट ही लेकिन आप इसकी अगर डिटेल में इसको और जादा पढ़ना चाहते हैं तो यह नैट पर अविलेबिल है आप इसको पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और इसे अल्ला आफिस